durg शहर में लगातार आवारा मवेशियों और सांडों की लड़ाई के चलते लोगों को परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। वहीं अब निगम की अनदेखी के चलते लोगों के घरों के अंदर तक घुस जा रहे हैं मवेशी। durg नगर निगम की अनदेखी और लापरवाही के रवैये के चलते durg शहर के कई वार्डों में आवारा मवेशियों और सांडों की लड़ाई का सामना शहर की जनता को इन दिनों करना पड़ रहा है। इन आवारा मवेशियों की लड़ाई के चलते लोगों की जान मान हानि के साथ ही उनके सामानों को भी काफी नुकसान पहुंचते देखा जा रहा है। हम बता दें, पिछले दिनों durg शहर के राजीव नगर वार्ड दो में दो सांडों की आपसी लड़ाई के चलते अपने घर के दरवाजे पर बैठी एक वृद्ध महिला रुक्मिन बाई साहू की चपेट में आने से मौत हो गई थी। वहीं इस घटनाक्रम की फुटेज सामने घर में लगे सीसीटीवी कैमरे में दर्ज हुए थे। आज भी इसी वार्ड के एक घर में सांड जा घुसा। बिना बाउंड्री वाल के छत पर घंटों घूमने के बाद बड़ी मशक्कत करने पर नगर निगम के वार्ड सफाई कर्मियों द्वारा नीचे सांड को उतारा गया। बावजूद इसके durg नगर निगम इस मामले में गंभीरता दिखाते हुए उनकी लगातार अभियान चलाकर पकड़ने की कार्रवाई कर सिर्फ खाना पूर्ति कर रहा है। इसी मामले में durg नगर निगम प्रशासन पर निशाना साधते हुए पूर्व सभापति दिनेश देवांगन ने durg निगम को इसका जिम्मेदार ठहराया है।
नरवा गरवा घुरवा बाड़ी की स्लोगन देने वाली भूपेश बघेल की कांग्रेस सरकार में किस प्रकार लोग सांडों से परेशान हैं, आवारा पशुओं से परेशान हैं, इसकी बानगी रोज़ नगर durg क्षेत्र में देखने को मिल रही है। आए दिन आवारा पशु और कुत्तों से लोग परेशान हैं और ताज़ा तरीन घटना हम लगातार देख रहे हैं। विगत दिनों एक सांड की लड़ाई से, दो सांड की आपस की लड़ाई से एक वृद्ध की मौत हो गई। अभी कुछ दिनों पूर्व, दो दिन पूर्व इंदिरा मार्केट में दुकान में सांड घुस गया और आज गया नगर में छत पर सांड चढ़ गया। ये रोज़ इस तरह से घटना देखने को मिल रही है। और दूसरी तरफ नगर निगम में जो कांग्रेस की परिषद है और हमारे durg शहर के विधायक वोरा जी लगातार ये दावा करते हैं कि आवारा पशुओं का निजात के लिए गोठान में हम लोग व्यवस्था किए हैं, लेकिन कहीं पर देखने को नहीं मिलता। जब कोई घटना घटता है तो एक आध सांड पकड़ लेते हैं, उसके बाद फिर नगर निगम उस तरफ से मुंह मोड़ लेते हैं। रोज़ हर वार्डों में प्राय प्राय ये समस्या है। आवारा पशु का जिस प्रकार से लड़ाई होता है, सांडों का जिस प्रकार से आपस में लड़ाई होता है, कहीं किसी को भी ठोक देते हैं, कहीं भी टकरा जाते हैं, कहीं घरों में घुस जाते हैं, उसके चपेट में आने से किसी को चोट लगता है, दर्जनों के हाथ पैर फ्रैक्चर हुए हैं। इस तरह से घटना लगातार हो रही है। लेकिन नगर निगम में इतने गोठान बनाए हैं और कहीं भी इन पशुओं को रखने की जगह नहीं है, ना ही कोई उचित व्यवस्था है। और जिसका नतीजा है कि लावारिस हालात में जो आवारा पशु, चाहे वो सांड हो गाय हो, लगातार भटकते रहते हैं, कहीं भी दुर्घटना होते हैं। रात में कुत्तों का आतंक रहता है, रात को लोगों को निकलने के लिए बहुत ही सोचना पड़ता है। अभी आज जो गया नगर में घटना हुई, वो छत पर जो सांड चढ़ गया था उसको उतारा गया। कल रात को मेरे साथ भी घटना हुई है मोहन नगर क्षेत्र में, जब मैं वहाँ शादी में गया था तो आवारा कुत्तों ने मुझे काटने के लिए दौड़ाया था। इस तरह से घटना पूरे durg शहर में हो रही है। durg शहर की जनता बेहद परेशान है। इनसे निजात में दिलाने के लिए नगर निगम की परिषद को और कांग्रेस सरकार को काम करना चाहिए।
ग्रैंड ACN news के लिए durg से नसीम फारूकी की report.